एक नगर में एक बूढ़ा राजा था, बूढ़े राजा का नाम वीर सिंह था, महाराज वीर सिंह के राज महल में एक बगीचा था, जिसमें विभिन्न प्रकार के फूल लगे हुए थे, सारे फूलों में लाल गुलाब के फूल महाराज को अतिप्रिय थे, इसलिए माली को उन्होंने उन फूलों का विशेश ध्यान रखने का निर्देश दिया था। महाराज जब भी बगीचे में भ्रमन करने आते तो लाल गुलाब के फूलों को देख प्रसन्न हो जाते। एक दिन जब भी बगीचे में भ्रमन के लिए आये तो पाया की पौधों में लगे लाल गुलाब के फूलों की संख्या कुछ कम है। गुलाबों के कम होने का क्रम कई दिनों तक चला। ऐसे में उन्हें संदेह हुआ कि अवश्य कोई लाल गुलाब के फूलों की चोरी कर रहा है। उन्होंने बगीचे में पहरेदार लगवा दिये और उन्हें आदेश दिया कि जो भी लाल गुलाब का फूल तोड़ते हुए दिखे उसे ततकाल बंदी बना कर उनके समक्ष प्रस्तुत किया जाए। पहरेदार सतरकता से बगीचे की निगरानी करने लगे। उनकी निगरानी रंग लाई और एक दिन चोर उनके हाथ लग गया। यह चोर और कोई नहीं बलकि बुजुर्ग रमेश का पुत्र था। जब यह बात रमेश के घर तक पहुँची तो उसकी पत्नी बहुत चिंतित हुई और रमेश से मिन्नते करने लगी कि कि किसी भी तरह उसके पुत्र को छोड़ा कर लाए। रमेश राजमहल के बगीचे की ओर चल पड़ा ताकि महाराज के सम्मुख प्रस्तुत करने के पू जब वह अपने पुत्र से बात करने को हुआ तो पहरेदारों ने यह कहकर रोक दिया कि अब अपने पुत्र से कारागार में मिलना। रमेश क्या करता? दूर खड़ा अपने पुत्र को पहरेदारों दवारा ले जाता हुआ देखता रहा। उसका पुत्र जोर-जोर से कह पिता जी आगे से मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा, मुझे बचा लीजिये, कृपया कुछ करिये। रमेश दूर से ही चिल लाया, मैं क्या कर सकता हूँ, अपनी तीखी जुबान का प्रयोग करो, शायद वही तुम्हें बचा पाए। पुत्र सोचने लगा कि ये पिता जी क्या कह गए, क्या इसका कोई अर्थ था, वह सोचने लगा और कुछ देर में उसे पिता दवारा कही बात का अर्थ समझ में आ गया, उसका अर्थ था कि तीखी जुबान का प्रयोग कर गुलाब के फूलों को खा लो, उसने ऐसा ही किया और रास्ते भर गुलाब के फूलों को खाता रहा, जब पहरेदार महाराज के सामने पहुँचे, तब तक वह सारे गुलाब खा चुका था, पहरेदार महाराज से बोले, महाराज, ये बालक ही लाल गुलाब के फूलों का चोर है, हमने इसे रंगे हाथ पकड़ा है, महारा अगर मैंने गुलाब चुराए होते तो मेरे पास गुलाब भी होते लेकिन मेरे पास कुछ नहीं है। महाराज ने देखा कि उसके हाथ में कोई गुलाब नहीं है। पहरेदार भी चकित थे कि सारे गुलाब कहां गए। रास्ते में अपनी धुन में वे ध्यान नहीं दे पाए कि कब रमेश का पुत्र सारे गुलाब खा गया। अब बिना प्रमाण के यह सावित करना असंभव कि वह गुलाब चोर है। महाराज पहरेदारों को फटकारने लगे। एक निर्दोष बालक को तुम कैसे पकड़ लाए। इसे अपराधी सिद्ध करने का क्या प्रमाण है तुम्हारे पास। भविश्य में प्रमाण के साथ चोर को लेकर आना इसे ततकाल छोड़ दो। र रमेश ने उसे क्षमा कर दिया। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए। फिर चाहे गुलाब के फूल हो या कोई और वस्तू चोरी हमेशा चोरी ही होती है। और चोरी करना कानूनी अपराध है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले।